चलिए सर अब बढ़ते हैं थ्योरम 6.5 की तरफ। थ्योरम 6.5 में एक बार फिर इसको समझ लेंगे, है ना, क्या कहता है कि थ्योरम 6.5 ये कहता है सर कि if a transversal intersect two lines such that pair of interior angle on the same side of the transversal is supplementary. ये कह रहा है if a transversal intersect two lines, मतलब एक कोई ट्रांसवर्सल है, कोई तिर्यक रेखा है, वो दो लाइंस को काट रही है। ध्यान देना, यहाँ पर ये नहीं बताया गया है कि दोनों पैरेलल है, इस बार ये दोनों पैरेलल नहीं है, बस ये बताया गया है कि एक लाइन दो लाइंस को काट रही है। और हाँ, ये जो अंग, अंदर का एंगल है, जैसे जो एक्स और वाई है, ये दोनों सप्लीमेंट्री है, ये बोला गया है। सप्लीमेंट्री मतलब ये दोनों संपूरक हैं कि इन दोनों का योग आएगा 180 डिग्री। इस बार ये दिया है, क्या दिया हुआ है, एक लाइन दो लाइंस को काटते हुए जाएगी, ठीक है, और इन इंटीरियर एंगल का सम आएगा 180 डिग्री, ये मुझे बोला गया। अब आगे देखते हैं, then the two lines are parallel. Prove करना है कि दोनों लाइन पैरेलल है। हाँ, प्रूव, प्रूव, प्रूव ये करना है कि दोनों लाइंस पैरेलल है। प्रूव ये करना है कि दोनों लाइंस क्या होगी, पैरेलल होगी। इस बार ये दोनों पैरेलल करनी है हमें प्रूव, ठीक है सर। तो पहले लिख दें गिवन क्या है। तो गिवन इस बार कुछ नहीं है, बहुत आसान चीज़ है गिवन हमारे पास। गिवन में ये है कि जो ए बी मेरे पास गिवन क्या है सर, गिवन में तो ये आएगा, आ, क्या गिवन में आएगा जो ए बी है वो किसके पैरेलल है, सी डी के। कि सर ए बी जो है वो किसके पैरेलल दी हुई है, ए बी पैरेलल दी हुई है सी डी के, नहीं पहले थोड़ा ना दी हुई है, क्या है कि हाँ ये दी, ये दिया हुआ है कि जो एंगल बी क्यू आर है, यानी एंगल बी क्यू आर है प्लस, प्लस जो एंगल क्यू आर डी है, एंगल क्यू आर डी, इनका सम 180 डिग्री आ रहा है। मैं आम भाषा बोलूँ, बी क्यू आर का मतलब होता है एक्स और क्यू आर डी का मतलब है वाई, एक्स प्लस वाई है 180 डिग्री, ठीक है। तो इसे मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट, इसको फर्स्ट मान ले क्या, है ना, नहीं फर्स्ट मानने की जरूरत नहीं है, ऐसे रख दो। ये गिवन मतलब दिया है हिंदी में। टू प्रूव, टू प्रूव को हिंदी में बोलते हैं सिद्ध करना है। क्या बोलेंगे इसको, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है, ये सिद्ध करना है कि मेरे पास जो ए बी वाली लाइन है वो सी डी के पैरेलल है। जो लास्ट में लिखा होता है ना, यहाँ क्या लिखा हुआ, लास्ट में लिखा होता है ना कि A B parallel C D, कि जो ए बी वाली रेखा है वो सी डी के समांतर है, A B parallel C D, ठीक है। तो प्रूव करना है, बहुत बढ़िया बात है यार, ए बी को सी डी का प्रूव करना है। चलिए सर आप जरा आ जाइए सर, प्रूफ पे आ जाओ। किस पे आ जाओ, प्रूफ पे।
है ना। Given to proof, proof, proof बोले तो उत्पत्ति, प्रूफ बोले तो उत्पत्ति, ठीक है। अब प्रूफ कैसे करना है सर? अब अगर प्रूफ की बात करें ना, देखो सर प्रूफ बोले तो उत्पत्ति, ठीक है। अब देखो, देखो सर क्या करो बेटा, ये मुझे ऑलरेडी दिया हुआ है ना कि एक्स और वाई का सम 180 डिग्री है, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं, ये मुझे ऑलरेडी दिया हुआ है ना कि x plus y is equal to 180 degree, x plus y is equal to 180 degree, ये गिवन है। ये क्या है? गिवन। गिवन मतलब दिया है, ये मुझे गिवन है x plus y is equal to 180 degree. और हाँ, क्या ए और एक्स का सम, मैं बात करूँ एंगल पी क्यू बी, या मैं ऐसे बोलूँ angle B Q P, angle B Q B Q P यानी एंगल ए, और एंगल बी क्यू आर यानी एंगल एक्स, क्या एंगल ए और एक्स को जोड़ने पर 180 डिग्री नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। मैंने बताया नहीं था, जब भी कोई लाइन होती है और उसके ऊपर कोई खड़ी लाइन होती है तो इसके इस साइड और इसके इस साइड जो दोनों एंगल बनेंगे उनका सम आएगा 180 डिग्री, यानी लीनियर पेयर, है ना। तो angle B Q P, angle B Q R, angle B Q P, है ना, angle B Q P plus angle B Q R is equal to 180 degree. ये क्या मेरे पास, ये क्यों, क्यों है सर है, इसको बोलेंगे लीनियर पेयर, लीनियर पेयर, और हिंदी वाले बच्चे इसको बोलेंगे रेखिक युग्म, रेखिक युग्म। अब देखो बी क्यू पी को ए बोला गया और बी क्यू आर को वाई एक्स बोला गया। छोड़ दो यार, क्या प्रूव करना। ए प्लस एक्स बराबर, ए प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, ए प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, है ना। इसको मान लो इक्वेशन 2, इसको मान लो इक्वेशन 2 मान लो, ठीक है। अब प्रूव क्या करना है मुझे, प्रूव तो करना है क्या कि ए बी सी डी के पैरेलल है। चलो एक बार देखते हैं। अब देखो बेटा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे भैया दोनों को जोड़ दो, नहीं बट एक चीज़ देखो, एक्स प्लस वाई का सम भी 180 है और ए प्लस एक्स का सम भी क्या है, 180 है। इन दोनों का सम 180 है ना, यानी दोनों सेम चीज़ के बराबर है। तो अगर ये भी 180 के बराबर है, ये भी 180 के बराबर है, ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएगी, है ना। तो क्या बोलेंगे, from first and second equation, Hindi वाले बच्चे बोलेंगे समीकरण 1 और 2 से। फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x plus y equal to one eighty, x ना सॉरी ये था ना, तो यानी इसका जो एक्स प्लस वाई इसके ए प्लस एक्स के बराबर हो जाएगा, इसका एक्स प्लस वाई इसके ए प्लस एक्स के बराबर हो जाएगा, है ना। ठीक है सर, तो x plus y a plus x के बराबर हो गया। तो सर एक्स एक्स कैंसिल, क्या हुआ, यहाँ पर वाई, यहाँ पर ए, यहाँ पर वाई, यहाँ पर ए ना। तो सर देखो ए किसके बराबर हो गया, वाई के, नहीं क्या मैंने, ए किसके बराबर हो गया, वाई के बराबर हो गया। तो ए और वाई, यार ए वाई के बराबर हो गया। तो यार मुझे तो पता है कि ए और वाई आपस में कौन सा एंगल है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। मुझे तो पता है ए और वाई आपस में कौन सा एंगल है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल तभी इक्वल होते हैं जब दो लाइन क्या होती हैं, पैरेलल। अगर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल आ रहे हैं ना, इसका मतलब ए बी किसके पैरेलल है, सी डी के पैरेलल है भैया। तो भैया यहाँ लिख देंगे here corresponding, here corresponding angle are equal, here corresponding angle are equal. It means जब दो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल को इक्वल आ जाता है ना तो लाइन पैरेलल होती है। It means A B parallel C D, it means A B parallel C D. यहाँ है ना वाई बराबर, वाई किसके बराबर, ए के बराबर है, इसका मतलब A B parallel C D. क्या बोलेंगे यहाँ पर, यहाँ हिंदी में क्या बोलेंगे, हिंदी वाले बच्चे बोलेंगे यहाँ संगत कोण समान है, यहाँ संगत कोण समान है, इसका अर्थ ए बी समांतर सी डी। यहाँ संगत कोण समान है, इसका अर्थ ए बी समांतर सी डी आ गया। ठीक है सर, ये तो मुझे प्रूव करना था बेटा, इतना चीज़ देखो यहाँ से मेरा इसका सॉल्यूशन था, यहाँ से ना ये हमने प्रूव हो गया। तो सर ये हमारा एक्स, अ, थ्योरम 6.5 भी हमारा प्रूव हो चुका है। और जो, जो सर हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा, तो सर नेक्स्ट लेक्चर में, लेक्चर में हम क्या लेके आएंगे, सर नेक्स्ट लेक्चर में आपके लिए लाएंगे हम एक्सरसाइज 6.2 के क्वेश्चंस। ठीक है, तो सर बने रहिए हमारे साथ और फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।